छत्तीसगढ़ में 90 विधानसभा क्षेत्रों के लिए दो चरणों में हुए मतदान के बाद 3 दिसंबर को मतगणना होगी। इसके लिए सभी 33 जिला मुख्यालयों में तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहब कंगाले ने बताया कि सभी मतगणना केंद्रों में हर विधानसभा क्षेत्र के लिए 14 टेबल लगाए गए हैं। मतों की गिनती सुबह 8 बजे से शुरू होगी, जिसमें सबसे पहले सेवा मतदाताओं के मतों की गणना होगी। उसके बाद डाक मतपत्रों की गिनती शुरू होगी। साढ़े आठ बजे के बाद सभी टेबलों पर एक साथ मतगणना शुरू होगी। कवर्धा में सबसे अधिक 30 चक्रों में मतगणना होगी। इसके बाद कसडोल में 29 चक्र होंगे। वहीं सबसे कम मनेन्द्रगढ़ और भिलाई नगर में 12 चक्रों में मतगणना होगी। मतगणना के दौरान प्रत्याशी किसी भी टेबल पर जाकर मतगणना को देख सकेंगे, जबकि प्रत्याशी के अभिकर्ता सिर्फ निर्धारित टेबल पर ही मतगणना का निरीक्षण कर सकेंगे। संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नीलेश क्षीरसागर ने बताया कि मतगणना कार्य में लगे अधिकारियों और कर्मचारियों को ट्रेनिंग पूरी कर ली गई है।
काउंटिंग है वो अभी तीन तारीख को होना है। इसके लिए पूरी तैयारियाँ की गई है। ख़ास तौर पे स्ट्रांग रूम की जो सुरक्षा व्यवस्था है वो भी चौकचंद है। इसके साथ जो भी हमारे मतदान अभिकर्ता है उनके जो ट्रेनिंग है, जो भी हमारे काउंटिंग अभिकर्ता है जो काउंटिंग कराएँगे उनके सबके ट्रेनिंग जिलों में की जा चुकी है। इसके साथ साथ खास तौर पे जो भी काउंटिंग के बारे में निटिग्रिटीज़ है, जो भी नियम है, उसको भी विस्तार से सभी को अवगत कराया गया है ताकि जो काउंटिंग हो बिल्कुल स्पष्ट, सुस्पष्ट और ट्रांसपेरेंट तरीके से हो। खास तौर पे जो हमारे पोस्टल बैलेट रहते हैं उनके काउंटिंग को लेके भी आ, कुछ विषय रहते हैं, उसका भी ट्रेनिंग बहुत अच्छे से किया है। हमारे सभी काउंटिंग सेंटर्स भी बने हैं। हर काउंटिंग सेंटर पे चौदह टेबल लगेंगे और उसमें राउंड वाइज काउंटिंग की जाएगी। इसके साथ साथ काउंटिंग के जो भी एंट्रीज है जो एनकोर में होता है, उसको भी करने की पूरी व्यवस्था हमने कर दी।
बेमेतरा जिले की बात करें तो यहाँ भी मतगणना की तैयारियाँ जोरों पर है। बेमेतरा कलेक्टर पीएस एल्मा ने अधिकारियों की बैठक लेकर आवश्यक निर्देश दिए। कलेक्टर ने बताया कि 3 दिसंबर को सभी विधानसभा क्षेत्र के लिए 14-14 टेबल में मतगणना होगी। इससे पहले 2 दिसंबर को मतगणना की तैयारियों को लेकर रिहर्सल किया जाएगा।
मतगणना सुपरवाइजर और माइक्रो ऑब्जर्वर, इन सबकी ट्रेनिंग प्रथम पाली में आज सुबह से चल रही थी और सेकंड पाली में भी अभी चल रही है। आ, सभी को अच्छे से पुख्ता से नियम प्रावधानों के अनुसार मतगणना कर सकें इसके लिए पारंगत कर रहे हैं। कहीं किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी।
दो तारीख को हम लोगों ने मौके पर रिहर्सल का कार्य योजना बनाई हुई है और मौके पे जाके सभी कर्मचारी अपने अपने टेबल पे जाके बैठेंगे और उसके बाद गणना प्रक्रिया कैसे होगी, क्या होगा, कैसे ईवीएम जाए आएगी, कहाँ से और कौन से गैंगवे से अभ्यर्थी या अभिकर्ताओं को आना होगा, कहाँ से मतगणना अभिकर्ताओं या सहायकों को आना होगा, इस तरह का सारी व्यवस्था को हम लोग वहाँ पर सुनिश्चित करेंगे और रिहर्सल करने के बाद ये सुनिश्चित की जाएगी कहीं पर किसी प्रकार की मतगणना में दिक्कत ना हो।
वहीं बिलासपुर ज़िले के छह विधानसभा क्षेत्रों के लिए 3 दिसंबर को कोनी स्थित शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज परिसर में मतगणना होगी। जिला निर्वाचन अधिकारी अवनीश शरण ने मतगणना स्थल का दौरा कर तैयारियों का जायजा लिया और अधिकारियों को ज़रूरी निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि मतगणना के लिए सभी ज़रूरी तैयारियाँ पूरी हो गई है। उल्लेखनीय है कि प्रदेश में 90 विधानसभा क्षेत्रों में इस बार एक हज़ार एक सौ इक्यासी प्रत्याशियों ने भाग्य आजमाया है।